वेलकम बैक दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए लूसेंट पर आधारित महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, तो आप लोग का काम है इसको अपने नोटबुक में नोट डाउन करते चलिए। देखिए आज का पहला क्वेश्चन है कि रेबीज़ के टीके की खोज किसने की? Louis Pasteur. रेबीज़ एक रोग है जो कि वायरस से फैलने वाले रोग है और किन के काटने से होता है? कुत्ता, बिल्ली और चूहा, इन सब के काटने से रेबीज नाम का बीमारी होता है। और इनके टीके की खोज किन्होंने किया था? लुइस पास्चर नाम का एक वैज्ञानिक। क्वेश्चन नंबर टू है कि दूध से दही किस जीवाणु के कारण बनता है? तो दूध से दही जो है लैक्टोबेसिलस नाम का जीवाणु, जिनके कारण दूध दही में कन्वर्ट होता है। ठीक है, लैक्टोबेसिलस इसका राइट आंसर हो जाएगा, लैक्टोबेसिलस। अगला क्वेश्चन देखिए कि पराश्रव्य तरंगे की आवृत्ति कितनी होती है? तो बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होता है। आप लोग कमेंट कीजिए कि पराश्रव्य तरंगे कौन उत्पन्न करती है? पराश्रव्य तरंगे कौन उत्पन्न करती है? तो चमगादड़। ठीक है, चमगादड़ जो है पराश्रव्य तरंगे उत्पन्न करती है। चमगादड़ इस तरंग को उत्पन्न करके अपने पैथोजेंस को ट्रैप करता है और रात के टाइम सर्वाइव भी कर पाता है। तो ये तरंग क्या होता है? बीस हजार हर्ट्ज से अधिक। अगला क्वेश्चन, यहाँ पे क्वेश्चन एक है कि तरंगे किससे नापी जाती है या फिर आवृत्ति। आवृत्ति कैसा मात्रक क्या होता है? हर्ट्ज होता है, जिसको एच जेड से डिनोट किया जाता है, हर्ट्ज। तरंग का, आ, तरंग नहीं, आवृत्ति का मात्रक। अगला क्वेश्चन देखिए कि परमाणु बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो नाभिकीय विखंडन। विखंडन का मतलब होता है टूटना। ठीक है, तो नाभिकीय संलयन जो होता है वो किस, कौन सी ऐसा बम है जो नाभिकीय संलयन पर कार्य करता है? तो ये आप लोग कमेंट कीजिए, कौन सा बम है जो नाभिकीय संलयन यानी कि जुड़ने पर वर्क करता है। और हमारा जो सूर्य होता है जो अपना इतना ज़्यादा एनर्जी जो हम सबको प्रोवाइड करता है, हर एक प्लानिट को प्रोवाइड करता है, वो नाभिकीय संलयन पर अपना एनर्जी को स्टोर करता है। हाइड्रोजन और हीलियम जब आपस में जुड़ता है तो बहुत अधिक मात्रा में एनर्जी का निर्माण करता है। ठीक है, तो सूर्य इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। आप लोग उस बम का नाम बताइए जो नाभिकीय संलयन पर कार्य करता है। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नाभिकीय विखंडन। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है? विद्युत धारा, देखिए विद्युत धारा का एसआई मात्रक होता है एम्पियर। क्लियर है, विद्युत धारा का इकाई कौन सी है? तो एम्पियर इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए इसका आ, इसको डिनोट करेंगे ए से। नेक्स्ट है कि हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक है? तो पोटेशियम इसका राइट आंसर हो जाएगा। पोटेशियम को किससे डिनोट करेंगे? के। और इसका एटॉमिक नंबर आप लोग कमेंट कीजिए, इसका एटॉमिक नंबर आप लोग कमेंट कीजिए। हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक होता है? तो पोटेशियम इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोग के सामने क्वेश्चन नंबर सेवन के पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो पेनिसिलिन की खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। और अभी जस्ट क्वेश्चन नंबर वन था कि रेबीज, रेबीज के टीके की खोज किन्होंने किया था? कमेंट कीजिए तुरंत, रेबीज के टीके की खोज किन्होंने किया था? यहाँ पर क्वेश्चन है पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग इसका राइट आंसर हो जाएगा, Alexander Fleming. Question number eight देखिए आप लोग के सामने कि मलेरिया की दवा कुनीन किस पौधे से प्राप्त किया जाता है? तो सिनकोना, मस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिनकोना इसका राइट आंसर हो जाएगा कि मलेरिया की दवाई जिसका नाम है कुनीन, ये किस पौधे से प्राप्त किया जाता है? तो सिनकोना नाम के पौधे से प्राप्त किया जाता है, जो कि मलेरिया का दवाई है। संसार का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? रेफ्लेसिया। रेफ्लेसिया एक इतना बड़ा फूल है कि इसके अंदर मैक्सिमम सेवन बॉय बोल सकते हैं, यानी कि सेवन पीपल अपना पिकनिक मना सकता है। बस इसमें प्रॉब्लम ये है कि बहुत ज़्यादा समय के कारण, बहुत ज़्यादा समय इस फूल के रह जाने के कारण इसका बीज का भाग जो होता है सड़ना स्टार्ट हो जाता है और बदबू सबसे ज़्यादा देता है, ठीक है। बट ये इतना बड़ा होता है कि इसमें सात आदमी का वजन ढो सकता है। अगला क्वेश्चन है कि सबसे बड़ा जीवित पंछी कौन सा है? तो बोलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? शुतुरमुर्ग। शुतुरमुर्ग जो है सबसे बड़ा जीवित पंछी है और ना उड़ने वाला भी पंछी है, और इसका अंडा सबसे बड़ा एक कोशिकीय, मतलब कि सिंगल सेल बोल सकते हैं, सबसे बड़ा सिंगल सेल यानी सबसे बड़ा कोशिका अगर बात किया जाए तो वो है शुतुरमुर्ग का अंडा। लगभग लगभग दो केजी से लेकर के ढाई केजी के बीच होता है, जो कि एक सेल है शुतुरमुर्ग का अंडा। संसार का सबसे छोटी पंछी कौन सा? हमिंग बर्ड, ठीक है। हमिंग बर्ड इतना छोटा पंछी है कि ये बैकवर्ड भी उड़ सकती है और फॉरवर्ड भी उड़ सकती है, दोनों तरफ, ठीक है ना। यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन है कि कौन सा ऐसा पंछी है जो उल्टा और सीधा दोनों समान गति से उड़ता है? तो वो हमिंग बर्ड है, जो कि दुनिया का सबसे छोटा पंछी में काउंट होता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि मनुष्य ने सबसे पहले किस जंतु को पालतू बनाया था? तो कुत्ता इसका राइट आंसर हो जाएगा। कुत्ता एक ऐसा जंतु जो मनुष्य सबसे पहले उनको पालतू बनाया था। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखाई देता है? तो ब्लैक दिखाई देता है। ऐसा क्यों? क्योंकि अंतरिक्ष यात्री, मान लिया जाए कि ये है अर्थ और ये है कोई चिंटू पिंटू, तो यहाँ से अगर लाइट जाता है, मान लिया जाए ये सन है, यहाँ से अगर लाइट आएगा तो रिफ्लेक्शन करके इतना दूर तक नहीं पहुँच पाता है, जिसके कारण हमें आकाश ब्लैक कलर का दिखाई देगा। एक्चुअल में कोई भी वस्तु मान लिया जाए कि ये है कोई बॉक्स, ठीक है, और यहाँ पर कोई चिंटू है खड़ा है, तो अगर सनलाइट यहाँ पर आता है और यहाँ से रिफ्लेक्शन हो करके कोई लाइट इनकी आंखों तक पहुँचेगा तो ही जा कर के चिंटू इस बॉक्स को देख पाता है। अगर ये इनके आंखों तक नहीं पहुँच पाएगा तो चिंटू इस बॉक्स को नहीं देख पाएगा। क्लियर है? यही हाल यहाँ पर होता है। लाइट रिफ्लेक्शन होकर के ना पहुँचने के कारण हमें अंतरिक्ष से जो आकाश होता है वो काला दिखाई देता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। बताइए एटीएम का विस्तारित रूप क्या होता है, फुल फॉर्म क्या होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ऑटोमेटेड ट्रेलर मशीन, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑटोमेटेड ट्रेलर मशीन। देखिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि संसद क्या है, संसद का संयुक्त अधिवेशन कौन बुलाता है? संसद का संयुक्त अधिवेशन जो है वो हमारा प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति। प्रेसिडेंट कौन है कमेंट कीजिए, और कितने नंबर का प्रेसिडेंट है वो भी आप लोगों को कमेंट करना है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि एल बी डब्ल्यू शब्द किस खेल से संबंधित है या फिर किस खेल से है? एल बी डब्ल्यू किस खेल से है? क्रिकेट में यूज किया जाता है एल बी डब्ल्यू शब्द। अगला क्वेश्चन है कि वायुमंडल की कौन सी परत हमें सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट किरणें यानी कि यूवी रे से बचाती है? बताइए कौन सा ऐसी परत है जिसमें ओजोन परत पाया जाता है एक्चुअल में, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ओजोन परत। वायुमंडल की कौन सी परत है? तो ओजोन परत है, जो कि हमें सूर्य से आने वाली खतरनाक जो अल्ट्रावायलेट किरण होता है उनसे बचाती है। अगर ओजोन परत नहीं होगा और अगर डायरेक्ट सनलाइट हमारे पृथ्वी तक पहुंचेगा तो हमें स्किन कैंसर तक का प्रॉब्लम हो सकता है। क्लियर है? बहुत ही खतरनाक अल्ट्रावायलेट रेडिएशन यानी कि रेस होता है। ये ओजोन क्या करता है, एक प्रकार से चाय छन्नी की तरह कार्य करता है और हमें वही किरण को पास होने देता है हमारी पृथ्वी तक, जो लाभकारी होता है, जो हमारे लिए विटामिन डी प्रदान करता है। तो ओ थ्री ओजोन का सूत्र हो गया। ओजोन जो होता है तीन ऑक्सीजन मॉलिक्यूल से मिल करके बना होता है ओजोन। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, घर में फ्रीज, एसी है ना, ये सब चला करके इससे फ्रियॉन और सीएफसी गैस निकालते हैं। और यही सीएफसी गैस क्या करता है, ऑक्सीजन को तोड़ता है O2 और O में। ऑक्सीजन भारी होता है, O2 भारी होता है, जो कि हमारे वायुमंडल की सरफेस पर आ जाता है। और मोनोऑक्साइड के पास उतना पावर नहीं होता है कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशन को आ, रोक पाए। तो हमें क्या करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा सी एफ सी गैस को प्रोड्यूस नहीं करना चाहिए। क्लियर है। अगला क्वेश्चन है कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर है? अजमेर पर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर है? तो अजमेर इसका राइट आंसर हो जाएगा, अजमेर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19 कि सम्राट अशोक ने किस युद्ध के बाद बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था? तो कलिंग युद्ध इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन क्या है, सम्राट अशोक ने किस युद्ध के बाद बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था? तो कलिंग युद्ध इसका राइट आंसर हो जाएगा। कलिंग युद्ध के बाद बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या है, भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? तो हम लोग जानते हैं आरबीआई, भारतीय रिजर्व बैंक, जो कि बैंकों का बैंक कहा जाता है। तो आप लोग कमेंट कीजिए आरबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। क्लियर है। चलिए अगला है आपका जनरल नॉलेज, जो कि जनरल नॉलेज से रिलेटेड जितनी भी क्वेश्चन है आप उसको देखेंगे। देखिए इसमें से पहला क्वेश्चन आपका है कि भारत का, देखिए पहला क्वेश्चन आपका है कि भारत का शोक, सॉरी बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो कोसी नदी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कोसी नदी के कारण हमेशा बिहार में बाढ़ आते रहता है, इसीलिए बिहार का शोक कोसी नदी को कहेंगे। अगर बात किया जाए भारत को किस तिथि को एक गणराज्य घोषित किया गया था, तो गणराज्य घोषित किया गया था 26 जनवरी 1950 में। 26 जनवरी 1950 में गणराज्य घोषित किया गया था भारत को। अगला क्वेश्चन आपका कि खजुराहो का मंदिर कहाँ पर स्थित है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि खजुराहो का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो मध्य प्रदेश इसका राइट आंसर हो जाएगा। खजुराहो का मंदिर जो है वो मध्य प्रदेश में स्थित है। हवा महल बताइए कहाँ पर स्थित है? हवा महल, हवा महल जो है वो राजस्थान में है और राजस्थान के कहाँ पर है? जयपुर में है। जयपुर को पिंक सिटी के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए कि बड़ा इमाम बाड़ा कहाँ स्थित है? लखनऊ में है बड़ा इमाम बाड़ा, जो कि यूपी में है, उत्तर प्रदेश में है इमाम बाड़ा, ठीक है, बड़ा इमाम बाड़ा। अगला क्वेश्चन है कि चेतक घोड़ा किससे संबंधित है? तो महाराणा प्रताप जी का जो घोड़ा का नाम है उसका नाम था चेतक। क्लियर है, चेतक घोड़ा किनका नाम था? महाराणा प्रताप का। अगला क्वेश्चन है कि बीज गणित के क्षेत्र में अपना विशेष योगदान के लिए किसे जाना जाता है? तो भास्कर इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि बीज गणितीय के क्षेत्र में अपना विशेष योगदान दिए थे। अगला क्वेश्चन है सबसे पुराना वाद्य यंत्र कौन सा है? तो वीणा इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि सबसे पुराना वाद्य यंत्र है वीणा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, किस वृहद मंदिर की आरंभिक कल्पना तथा किस बृहत मंदिर की आरंभिक कल्पना तथा निर्माण सूर्यवंशम द्वितीय के राज्यकाल में हुआ था? तो सूर्यवंशीय द्वितीय के राज्यकाल में कौन से बृहत मंदिर की आरंभिक कल्पना और निर्माण किया गया था? तो अंकोर वाट का मंदिर इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? अंकोर वाट का मंदिर। क्वेश्चन में टेन क्या है कि अमरावती बौद्ध स्तूप कहाँ पर है? अमरावती बौद्ध स्तूप कहाँ पर है? कमेंट कीजिए। अमरावती बौद्ध स्तूप जो है वो कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में है। अमरावती बौद्ध स्तूप कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश है। आप लोग बात कर लेते हैं दस प्रमुख राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दिवस के बारे में। क्लियर है? चलिए तो इनको भी आप लोग नोट डाउन करते चलिए। दस प्रमुख राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दिवस। तो देखिए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है। क्या है क्वेश्चन? प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? नौ जनवरी को मनाया जाता है प्रवासी भारतीय दिवस। याद करते चलिए एक ही साथ, ठीक है। प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? नौ जनवरी को। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? बोलिए राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा बारह जनवरी। राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? बारह जनवरी को। क्वेश्चन नंबर थ्री है, थल सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो पंद्रह जनवरी इसका राइट आंसर हो जाएगा। थल सेना दिवस कब मनाया जाता है? पंद्रह जनवरी इसका राइट आंसर हो जाएगा, पंद्रह जनवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राष्ट्रीय बालिका दिवस जो कि ट्वेंटी फोर्थ जनवरी को मनाया जाता है, राष्ट्रीय बालिका दिवस। अगला क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस कब मनाया जाता है? बताइए गणतंत्र दिवस, ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है। गणतंत्र दिवस कब मनाया जाता है? ट्वेंटी सिक्स जनवरी को। वहीं पर क्वेश्चन नंबर सिक्स देखा जाए तो शहीद दिवस, ये है आपका तीस जनवरी को मनाया जाता है शहीद दिवस। ये जितने भी क्वेश्चन है हर एक एग्जाम में पूछा गया है, तो इसीलिए आप लोगों को सावधानी से और बढ़िया तरीका से अपने नोटबुक में नोट डाउन करते चलना है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? चार फरवरी इसका राइट आंसर हो जाएगा। विश्व कैंसर दिवस चार फरवरी। और अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया जाता है? कमेंट कीजिए। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस। क्लियर है? अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस ट्वेंटी वन फरवरी को। अगला क्वेश्चन है कि केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस कब मनाया जाता है? केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस ये हमेशा पूछा जाता है रेलवे और एसएससी में, तो ट्वेंटी फोर्थ फरवरी इसका राइट आंसर हो जाएगा। केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस चौबीस जनवरी, सॉरी चौबीस फरवरी। और वहीं पर राष्ट्रीय विज्ञान दिवस तो अट्ठाईस फरवरी। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? अट्ठाईस फरवरी। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। Thank you.